हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चौधरी हाजिर हुआ हूं आपके लिए आज कुछ Vacancies लेकर के। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं, पर होता क्या है हमारे साथ, हम जॉब इजीली कर नहीं पाते हैं। हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है, हमें बहुत धक्के खाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हमेशा की तरह मैं ये बात आपसे जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो में कि जो भी Vacancies मैं आपको बताता हूं, इन Vacancies में मैं किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। मेरी ये Vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं, ताकि मैं इस देश में से, इस समाज में से बेरोजगारी को खत्म करने में अपना एक अहम रोल अदा कर पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कहीं ना कहीं रोजगार दिला पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त भूखा नहीं सोना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिलना चाहिए। और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूं कि प्लीज गलत कंसल्टेंट्स के चक्कर में मत फंसा करो। बहुत सारे आप भाई बहन दोस्त पांच पांच हजार दस दस हजार कंसल्टेंट्स को देकर के आ जाते हो advance में, उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टेंट्स के आगे पीछे घूमते हैं, उनके चक्कर मारते हैं, उनको कॉल्स करते हैं, उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है। और होता क्या है कि आपकी कॉल्स भी पिक नहीं की जाती हैं और लास्ट में हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। कई बार तो मेरे बहुत भाई बहनों दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उनके करियर को बर्बाद किया जाता है। हम बनना अकाउंटेंट चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी अकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है? रिसेप्शनिस्ट। हम बनना इंजीनियर चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है? टेलीकॉलर। सो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो, आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है। ये नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आप कोई भी नौकरी कर लेंगे। जस्ट सबसे पहले अपना पैशन देखा करो, आपका जो पैशन है उसी की तरफ जाओ। अगर आप अपने पैशन को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी। और हां, जो भी Vacancies मैं आपको बताता हूं, अगर आपको लगता है आपने पांच दिन देखा, दस दिन देखा, पंद्रह दिन देखा, आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है, तो आप एक काम जरूर किया कीजिए, मेरे इन वीडियोस में, मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस होते हैं जो बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस भी बनाऊं। कई बार क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाहते या हम निकाल ही नहीं पाते हैं। हम करना कुछ और चाहते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं। कुछ लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, बने बिजनेस के लिए होते हैं, उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं।
मैं ऐसी रिसर्च करके, बुक्स पढ़ के ऐसे बिजनेस के बारे में बताता हूं जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर लो इन्वेस्टमेंट के साथ भी कारोबार कर सकते हैं। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए, हो सकता है आपका पैशन बाहर निकल आए। अब आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies नहीं है तो प्लीज इन Vacancies को आगे शेयर जरूर कर दिया करो। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बच जाए। हो सकता है आपके शेयर से कोई दो वक्त की रोटी का मुताज है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वजह से। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, हो सकता है किसी की जिंदगी बना पाओ और आपको दुआ मिलेगी उसके बाद। और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको क्या करना है इन Jobs के लिए, मैं आपको फोन नंबर और ईमेल आईडी डायरेक्ट नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये पंद्रह दिन के बाद देखते हैं, पहली बार देखते हैं, महीने के बाद देखते हैं और इतने में ये जॉब फिल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है। तो आपको latest Vacancies के लिए क्या करना है, आपको मेरे टेलीग्राम नंबर nine triple eight double three double zero six eight पर एक हेलो सेंड करनी है। आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मोबाइल ऐप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा phone number nine triple eight double three double zero six eight share करना है। सिक्स एट सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंड करना है। जैसे ही हेलो सेंड करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा। लिंक आने के बाद आपको Vacancies दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें डायरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं, डायरेक्ट ईमेल आईडीज भी होती हैं। और एक और बात, कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आए, क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं, एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं, तो जैसी वैकेंसी आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूं। तो कई बार बाद में पता लगता है कि वो भी एक कंसल्टेंट था, और अगर कंसल्टेंट था और आप उनको कॉल करते हो और अगर आपसे पैसे मांगे जाते हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने advance में किसी को नहीं देना है। और आपसे एक और बात भी शेयर करूंगा, कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं, बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैं कभी भी Jobs के लिए, इन प्लेसमेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी advance या कोई भी लास्ट में पैसा, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूं। मेरी ये Vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। मेरी ये Vacancies सोसाइटी के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूं। जस्ट आप सबके लिए, मेरे भाइयों के लिए एक help रहती है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज की Vacancies।
ये रही। सो आज की Vacancies रहेंगी Chandigarh की। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त Chandigarh में रहते हैं उन सब के लिए आज की ऑप्शंस रहेंगी। Chandigarh में हमें एक इंस्टीट्यूट में केमिस्ट्री टीचर्स चाहिए जिनको केमिस्ट्री की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, एज पर आपके नॉर्म्स क्वालिफिकेशन रेलेवेंसी होनी चाहिए। एक्सपीरियंस की बात करूं तो कम से कम आपके पास दो साल का एज अ केमिस्ट्री टीचर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स यहां पर फ्लेक्सिबल रहेंगी, सैलरीज डिस्कस की जाएंगी इंटरव्यू के टाइम पर। उसके बाद हमें एक Chandigarh में ऑफिस में ऑफिस स्टाफ चाहिए, फीमेल कैंडिडेट होना चाहिए। ये एक फार्मा कंपनी है सेक्टर फोर्टी सेवन में। टाइमिंग्स जो है वो यहाँ पर आपकी नाइन टू सिक्स की रहेंगी। सैलरी यहाँ पर आपको फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद हमें Chandigarh में ही एक कंपनी में डिलीवरी बॉयज चाहिए। डिलीवरी बॉयज जो हैं उनके पास अपनी बाइक होनी चाहिए, अपना एक वैलिड लाइसेंस होना चाहिए। टाइमिंग्स यहां पर आपकी फ्लेक्सिबल रहेंगी, सैलरी ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद Chandigarh में ही हमें एक कंपनी में बी फार्मा कंपनी है, यहां पर कुछ ऐसे कैंडिडेट्स चाहिए जिनको अकाउंट्स की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, टैली अच्छी से आती होनी चाहिए, बीकॉम कर रखी होनी चाहिए। Timings and salary both will be discuss during interview. उसके बाद Chandigarh में ही हमें एक कंपनी में सेल्स एग्जीक्यूटिव चाहिए। ये एक इलेक्ट्रिकल शोरूम है, यहां पर आपका जो काम रहेगा शोरूम के अंदर ही रहेगा। Chandigarh में फेस वन में है ये शोरूम और टाइमिंग्स जो है वो आपकी फ्लेक्सिबल रहेंगी, शिफ्ट वाइज भी रह सकती हैं। सैलरी डिस्कस की जाएगी इंटरव्यू के टाइम पर। उसके बाद Chandigarh में ही हमें एक कंपनी में फीमेल रिसेप्शनिस्ट चाहिए। आपको कंप्यूटर की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की बात करूं, एक्सेल की बात करूं, अच्छे से आता होना चाहिए। इवन दैट आपको थोड़ी बहुत नॉलेज टैली की भी होनी चाहिए। ग्रेजुएट हो तो अप्लाई कर सकते हो, फ्रेशर हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। Timings and salary both will be discuss during interview. उसके बाद हमें Chandigarh में ही एक कंपनी में सेल्स मैनेजर चाहिए। आपके अंडर और लोग काम करेंगे, कम से कम दस से पंद्रह लोग आपके अंदर काम करेंगे। आपकी क्वालिफिकेशन कम से कम ग्रेजुएट होनी चाहिए और आपको कम से कम एज अ सेल्स मैनेजर का तीन से चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी यहां पर आपको थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद Chandigarh में ही हमें एक कंपनी में सेल और मार्केटिंग के लिए कुछ ऐसे लोग चाहिए जिनको ट्रेडिंग की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। Timings and salary both will be discuss during interview. उसके बाद Chandigarh में ही हमें कंपनी में कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, दोनों हो अप्लाई कर सकते हो। इवन दैट आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत अच्छी होनी चाहिए, कम से कम 40 वर्ड्स पर मिनट की आपकी स्पीड होनी चाहिए, 90% आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए, नाइन टू सिक्स की यहां पर टाइमिंग्स रहेंगी, 15,000 आपकी सैलरी रहेगी। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, चाहे वो इंग्लिश में है।
चाहे वो हिंदी में है, चाहे वो पंजाबी में है। उसके बाद चंडीगढ़ में ही हमें एक कंपनी में सिविल इंजीनियर चाहिए। आपने बीटेक इन सिविल इंजीनियरिंग कर रखी हो, मिनिमम आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी यहां पर आपको 27,000 पर मंथ मिल जाएगी अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो। अगर आप कहीं से अच्छी सैलरी ले रही हैं तो आपको उससे ऊपर का भी हाइक यहां पे मिल सकता है। उसके बाद चंडीगढ़ में ही हमें एक फार्मा कंपनी में सेल्स एग्जीक्यूटिव चाहिए। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए। Timings and salary both will be discuss during interview. So ये थी जी आज की कुछ Vacancies Chandigarh को लेकर के। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त चंडीगढ़ में रहते हैं उन सब के लिए आज की ऑप्शंस हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies हैं तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies नहीं है तो प्लीज इन Vacancies को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपके शेयर से हमारे किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। Thank you so much guys. मुस्कुराते रहो, मुस्कुराहट देते रहो। और आपको ये मेरी कोशिश कैसी लगती है मुझे कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। खास करके अगर आपको लगता है किसी भी तरह की कोई कमी है तो वो तो जरूर ही बताइएगा, ताकि मैं उस चीज में इंप्रूवमेंट कर पाऊं। आपके कमेंट से मुझे प्रेरणा मिलती है कुछ अच्छा करने की, कुछ नया करने की। Thank you so much guys. मुस्कुराते रहो आप और मुस्कुराहट देते रहो। Thank you so much.